आप Amazon से Flipkart से मोबाइल परचेज करने के लिए जाते होंगे तो इस प्रकार का आइकन आपको जरूर शो होता होगा जहां पर exchange your old phone. अब यहां पर आपको जो वैल्यू बताई जाती है वो 16,900, 15,000, 18,000, तो भाई इस प्रकार से आपको वैल्यू बताई जाती है। अगर आप बात करते हैं Amazon की, तो Amazon पर भी आप लोगों को exchange old phone का फीचर देखने को मिल जाता है। अब आपको डिटेल में बताते हैं और यहाँ पर हमको यही बताएंगे आपको किस प्रकार से आपको चेक करना है अपने मोबाइल को कि हमारा मोबाइल Amazon या Flipkart कितने रुपए में खरीद सकता है, कितने रुपए में इसको काट सकता है। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए अंत तक, बिल्कुल नॉलेजफुल वीडियो है। आप अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि आपको इस प्रकार की वीडियो हमेशा मिलती रहे। सबसे पहले तो मैं बता दूं आप लोगों को कि आपको जिस प्रकार का यहाँ से इंटरफेस मिलता है नीचे, तो आपको यहाँ पर चेक प्राइस पर क्लिक करना है एक बार, और यहाँ पर जो आपको दिख रहे हैं ब्रांड, आप इतनी ही ब्रांडों में से अगर आपके पास कोई मोबाइल है तभी आप एक्सचेंज कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए आपको Flipkart पर वन प्लस का ब्रांड देखने को नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर अगर मैं आता हूँ तो आप देख सकते हैं Amazon पर आपको चेक फ़ोन एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना है, तो यहाँ से आप लोगों को वन प्लस का ब्रांड देखने को मिल जाता है। तो जो भी आपका मोबाइल है आप एक बार देख लीजिए कि Flipkart Amazon में से कौन से यहाँ पर ई कॉमर्स वेबसाइट पर मेरा मोबाइल का यहाँ पर कंपनी का ब्रांड इसमें सिलेक्ट है। आपको जो वैल्यू ये लोग दिखाते हैं जरूरी नहीं है कि उतना ही आपको मिल जाए, आपके मोबाइल की कंडीशन के आधार पर आप लोगों को ये वैल्यू देते हैं। लेकिन वीडियो के लास्ट में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं, जो अगर आप गलती मिस करते हो ना तो भाई आप पछता सकते हो, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करना। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूं Amazon पर, क्योंकि मेरे पास अभी वन प्लस का मोबाइल है और Flipkart पर वन प्लस का ब्रांड नहीं है, बिल्कुल प्रोसेस सेम है दोनों का, आप लोग दोनों में ही यहाँ पर कर सकते हो। सबसे पहले आपको करना है अपने मोबाइल कौन सी कंपनी का है तो वो कंपनी आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो मेरे पास वन प्लस का एक मोबाइल है, इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा कि जो मोबाइल आपके पास है वो कौन सा मॉडल है। सारे मॉडल जितने भी उस कंपनी ने बनाए होंगे वो सारे मॉडल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे पास one plus Nord C E five G है, मैं इस पर एक बार क्लिक करता हूं। अब यहां पर ये बता रहा है कि दस हज़ार और एक सौ तक हम इसका वैल्यू दे सकते हैं वापस। तो भाई देख लेते हैं एक बार। अब आपको यहां पर डालना पड़ेगा अपना ई एम आई नंबर मोबाइल का। ई एम आई नंबर किस प्रकार से डालेंगे यहां से, तो आपको बताते हैं। आपको आ जाना है अपने मोबाइल के और यहाँ पर डायल करना है स्टार हैज जीरो सिक्स हैज। इतना सर्च करते ही आपके सामने जो इन आपका मोबाइल का ई एम आई नंबर है वो देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ई एम आई नंबर मुझे यहाँ पर शो हो रहा है। तो आपको सिंपल सर्च करना है स्टार है जीरो सिक्स हैच। इतना सर्च करते ही आपको कुछ भी डायल नहीं करना, ऑटोमेटिक जैसे हैच दबाएंगे तो आपका मोबाइल नंबर उसी मोबाइल से आप जब डायल करोगे, सिम उसमें डला है नहीं डला है कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका यहाँ पर ई एम आई नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो वो नंबर आप लोगों को कॉपी करके यहाँ पर लिख लेना है, तो यहाँ पर आपको डाल देना है। अब यहाँ पर देखिए मैं डाल देता हूँ, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर इंटर करना है। तो ई एम आई नंबर में आप लोगों को सिर्फ नंबर नंबर डालना है, I am आई लिखा होगा उसको नहीं डालना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं आप कि इस टिक मार्क का ऑप्शन आ गया है, मतलब कि हमारा ई एम आई नंबर सही है। नीचे आप लिखा देख सकते हैं एक्सचेंज सर्विस फीस सौ रुपये, तो ये सौ रुपये आप लोगों से लेंगे अगर ये मोबाइल एक्सचेंज करते हैं आप तो अलग से, ठीक है।
और अगर आप यहाँ पर ईएमआई नंबर गलत डालते हो तो नीचे आप लोगों को बता देंगे कि ईएमआई नंबर किस प्रकार से निकालना है। आपको यहाँ पर अप्लाई एक्सचेंज पर क्लिक करना है। तो आप अभी देख सकते हैं कि एक्सचेंज वैल्यू मेरी यहाँ पर दस हज़ार सौ रुपये दिखा दी गई है कि इतना हम यहाँ पर इसको कम कर दिया है। अब देखिए मोबाइल टोटल था चौबीस हज़ार नौ सौ अंठानवे का, लेकिन ये मोबाइल अगर मैं ये वाला वन प्लस का जो मोबाइल का मैंने अभी डाला है वैल्यू, वो वाला मोबाइल अभी मैं यहाँ पर अगर देता हूँ, एक्सचेंज करता हूँ, तो ये मेरे लिए टोटल यहाँ पर चौदह हज़ार नौ सौ अंठानवे रुपये में पड़ जाएगा। साथ में जो क्रेडिट कार्ड वगैरह के डिस्काउंट वगैरह ऑफर वगैरह चल रहे होंगे वो भी इसमें एप्लीकेबल अलग से हो जाएंगे, ठीक है। इतनी भी वैल्यू आपको यहां पर दिखाता है, अगर आपका मोबाइल सही है तो इतनी वैल्यू आप लोगों को मिल जाएगी। उसी प्रकार से सेम प्रोसेस बिल्कुल Flipkart का रहता है। यहां से अपनी आप कंपनी सेलेक्ट करोगे और यहां पर आप लोगों को बताना पड़ेगा कौन सी कंपनी का आपके पास मोबाइल है। तो मेरे पास वन प्लस का मोबाइल है, तो यहां पर वन प्लस का आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है Flipkart में। तो इस प्रकार से वन प्लस के ईएमआई नंबर मेरे पास है, बाकी ईएमआई नंबर मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है। तो मैं सेम प्रोसेस रहता है, आप लोगों को Amazon में दिखा दिया। बट ध्यान देना एक बात का आप लोगों को यहाँ पर कि आपकी रिक्वेस्ट चली जाएगी, ऑर्डर भी हो जाएगा, उसके बावजूद भी आप लोगों का अगर मोबाइल जो भी यहाँ पर कंडीशन है उनकी उसको फॉलो नहीं करेगा तो ये लोग वापस नहीं करेंगे। क्योंकि जो डिलीवरी बॉय आते हैं, मैंने आपको बोला था ना लास्ट में एक बात बताने वाला हूँ इंपॉर्टेंट, तो डिलीवरी बॉय रहते हैं भाई, वो रिस्क जरा सी भी नहीं लेना चाहते हैं। इसलिए आपके मोबाइल में अगर ज़्यादा कुछ भी खरोच मरोच डिस्प्ले मिस्प्ले टूटा मूटा जो भी होगा ना, तो फिर ये लोग बिल्कुल एक्सचेंज नहीं करेंगे और यहाँ पर वापस आपका यहाँ पर रिक्वेस्ट कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देना कि अगर आपका मोबाइल ए, कोई यहाँ पर अंदर से प्रॉब्लम है या फिर उसमें कुछ दिक्कत है तो फिर ये लोग एक्सचेंज नहीं करते हैं, मैंने देखा है, ठीक है। तो आप लोग इस बात का विशेष ध्यान देना। इस प्रकार से प्रोसेस रहता है। अब आप लोग जैसे ही ऑर्डर कर देते हो और उतनी वैल्यू का मोबाइल ऐड करके ईएमआई नंबर डाल करके, तो आपका मोबाइल यहाँ पर जितना पैसा बाकी रहता है वो आप कर देते हो या सीओडी करते हो जो भी है, उसके बाद आपका मोबाइल यहाँ पर ऑर्डर हो जाएगा। और उसके बाद आप लोगों का जब मोबाइल आएगा नया वाला, तो ये वाला मोबाइल आप लोगों को संभाल कर रखना है उसी एड्रेस पर। जब भी आपका फोन करते हैं डिलीवरी बॉय कि आपका फोन आ गया है, तो बस वो वाला मोबाइल आपको ले लेना है और जो वाला आपके पास पुराना मोबाइल पड़ा हुआ है उस मोबाइल को आप लोगों को उधर दे देना है। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान देना कि जब भी मैं देखा हूं कि Flipkart Amazon पर आप लोगों को जो प्राइस मिलता है ना वो मार्केट से बहुत कम मिलता है। तो एक बार आप OLX या फिर जो कैसी वगैरह है ना उस पर आप लोग देख लेना कि जहां पर मोबाइल सेल होते हैं, एक बार आप ट्राई कर लेना मार्केट में, क्योंकि जो Flipkart वगैरह पर रहता है ना वो वैल्यू आपको बहुत ही कम मिलता है। मैं इसी मोबाइल की अगर बात कर रहा हूं, यहां पर देखिए दस हज़ार और सौ रुपये मुझे बताया गया है कि इतने रुपए हम इसका देंगे। बट मैं बताऊं आप लोगों को रियलिटी की जो मैंने यहां पर ईएमआई नंबर डाला है इस मोबाइल का, वो मोबाइल मेरा पच्चीस हज़ार रुपये का मोबाइल है और इसको अभी एक साल भी नहीं हुआ, ये वारंटी में है अभी, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि पच्चीस हज़ार रुपये से डायरेक्ट ये लोग कितना कम करते हैं। बाकी अगर आपका मोबाइल आपको लगता है कि भाई मार्केट में इतने का नहीं मिल रहा है जो लोग ये दे रहे हैं, तो फिर आप लोग डेफिनेटली यहाँ से एक बार ट्राई करके और जरूर अपना मोबाइल एक्सचेंज कर सकते हैं। बाकी मेरी पर्सनल राय थी ये तो कि ये लोग यहाँ पर कम वैल्यू देते हैं, ठीक है।
आप बाकी देख लेना। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आप मोबाइल एक्सचेंज करना चाहते हैं तो इस प्रकार से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। बस आपका मोबाइल यहाँ पर ज़्यादा कुछ डैमेज वगैरह होगा ना तो फिर ये लोग दिक्कत कर सकते हैं, बाकी कुछ नहीं, ये लोग आराम से एक्सचेंज कर लेते हैं।